Hello everyone, मेरा नाम है भूमिका चौहान। आज हम करेंगे the enemy chapter की समरी। इस क्लास के अंदर मैं आपको सारी वो डिटेल्स बताऊंगी इस चैप्टर से रिलेटेड जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कभी भी अपने देश और अपनी ड्यूटी के बीच में चुनना पड़े तो आप किसे चुनेंगे? एक तरफ देशभक्ति है और एक तरफ आपकी ड्यूटी है। आप एक डॉक्टर हैं, आपके सामने एक मरीज है, वो मर रहा है, पर वो आपकी दुश्मन है, वो दूसरी कंट्री का है, वो पाकिस्तान का है। मान लो कोई एक इंसान है, पाकिस्तान का है, मर रहा है, आप उस समय पर क्या करेंगे? आप एज अ डॉक्टर अपनी ड्यूटी निभाएंगे या एक देशभक्त होने के नाते उसे पुलिस के या आर्मी के हवाले कर देंगे? सोचने वाली बात है। इस चैप्टर में डॉक्टर सदाओ भी इसी तरीके की एक सिचुएशन में फंस गए। आखिरकार उन्होंने क्या किया? और आप मुझे बताइएगा चैप्टर के एंड में, क्लास के एंड में, क्या आपको लगता है उन्होंने सही किया? आइए शुरू करते हैं डॉक्टर सदाओ और उनकी बीवी हैना की ये प्यारी सी एक कहानी जो एक रात के अंदर उनके साथ हुआ और उसने उनकी जिंदगी को पूरे तरीके से बदल दिया। डॉक्टर सदाओ जो थे वो एक बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान थे बचपन से ही। उनके फादर साहब जो थे बहुत ध्यान रखते थे, उनकी एजुकेशन से वो कोई खिलवाड़ नहीं करते थे, ठीक है। उन्होंने उनको बाहर पढ़ने के लिए भी भेजा। वो अपने देश से भी बहुत प्यार करते थे, एक सच्चे देशभक्त थे। डॉक्टर सदाओ जो है अपने पापा से बहुत ज्यादा डरा भी करते थे, डरते थे एज इन उनकी रिस्पेक्ट करते थे। तो प्यार करने से पहले भी डॉक्टर सदाओ ने सोच लिया था कि भाई अगर ये जापान से बिलोंग करती होगी तो ही मैं इससे प्यार करूंगा, वरना मैं इससे प्यार नहीं करूंगा, क्योंकि पापा तो मेरे इंटरकास्ट मैरिज के लिए और इन सब चीजों के लिए मानने नहीं वाले। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं इंडिया में ही नहीं पर बाहर भी ये सब चीजें बहुत ज्यादा होती है। डॉक्टर सदाओ हॉकी कौन थे? एक जापानीज डॉक्टर है, उन्होंने मेडिसिन की पढ़ाई करी है अमेरिका से and later return to Japan, और बाद में वापस से जापान ये आ गए थे। दूसरा कैरेक्टर है हैना का, जो उनकी बीवी है, जो जापानीज है। ये दोनों अमेरिका में मिले थे, प्यार हुआ, पर उन्होंने अपने पापा की रजामंदी का वेट किया, सारी चीजें पढ़ाई पूरी करी ताकि पापा को कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। Became friends and married there legally. It is unlikely that Hana was a medical student. दूसरा है सदाओ फादर, सदाओ के पापा, अच्छे कैरेक्टर है ये, स्टार्टिंग में ही आते हैं। तो ये भी एक बहुत डाई हार्ड जापानीज थे, बिल्कुल एकदम कट्टर देशभक्त होते हैं ना, ब्लाइंडली पेट्रियोटिक, अंधभक्त थे वो। He did not allow any foreign articles at home. तो वो तो अपने घर के अंदर कोई दूसरे देश की चीजें भी नहीं आने देते थे। जो भी उनके कमरे में था, उनके घर में था, सब कुछ जापानीज था। पक्के देशभक्त थे वो।
एक कैरेक्टर है दी ओल्ड जनरल जो बहुत ही सेल्फिश किस्म का दिखाया गया है। जापान आर्मी का जनरल है ये, सदाओ का बहुत खास है। क्यों है? क्योंकि सदाओ जो है वो ही इनका ट्रीटमेंट करते हैं और इनको सदाओ के अलावा किसी और पे विश्वास नहीं होता। ये तो ये जानते हैं कि भाई देख तू कहीं नहीं जाएगा, तू यहीं रहेगा, मैं तेरे को कहीं पर नहीं भेज रहा, चाहे सौ जवान मर जाए मेरे को मतलब नहीं है, तू यहाँ पे रह के मेरा ट्रीटमेंट करेगा। अच्छा डॉक्टर है, बॉर्डर पे भेजना चाहिए जवानों का इलाज करने के लिए, नहीं बोले तू यहीं रह, तेरे को मैं कहीं नहीं भेज सकता, तेरी जान के साथ मैं रिस्क नहीं ले सकता, राइट। टॉम कौन है? An American soldier who got ashore near Sadao's house following a serious injury. तो ये जो मैं बोल रही थी ना कि तुम्हारे सामने मान लो कोई पाकिस्तान का एक या आपके कोई भी दुश्मन देश का, ठीक है, एक जवान है, वो भी एक सोल्जर है और वो घायल है, तो एज ए डॉक्टर आपकी क्या ड्यूटी बनती है? तो हम इंडियंस जो होते हैं वो बहुत ही काइंड हार्टेड होते हैं, ठीक है, हम इलाज कर देते हैं, है ना, हम लोग ये सब नहीं सोचते, हम उन्हें भी अपना भाई मानते हैं एक तरीके से, हमारे ही तो अंश है वो एक तरीके से, है या नहीं है बताओ? हमसे ही तो उनका जन्म हुआ है, तो हम उन्हें अलग थोड़ी ना कर सकते हैं, है तो हमारे ही लोग ना, बस यहाँ पर ये चीज नहीं है। यहाँ पर टॉम जो है वो अमेरिकन है, सोल्जर है, इंजर्ड है, सदाओ का घर बीच पर है, तो लहरों में बहके टॉम यहां पर इसके घर के सामने बीच पे पड़ा है। अब आगे की कहानी में क्या होगा देखो, यूमी भी एक अच्छा कैरेक्टर है, सदाओ की मेड है ये, तो जो बच्चे हैं ना इसके उनको संभालती है ये, ठीक है, और वो बहुत क्लोज है बेबीज के। शुरू करते हैं। Doctor Sadao Hoki and his wife Hana were very loyal to Japan and believed that Japanese people were superior to others. तो ये बहुत डाई हार्ड एकदम पेट्रियाटिक बंदे थे, देशभक्त थे, और इन्हें लगता था जापान ही सब कुछ है, जापान के लोग सबसे सुपीरियर हैं, इनसे बेस्ट कोई नहीं है, ये ही बेस्ट है, उनका ये मानना था। तो वो अमेरिका में मिले थे, even though they had different views, then they married when Doctor Hoki's father approved of Hannah. तो कहने का मतलब है कि they met in America, America में वो मिले थे, हालांकि तब उनके विचार अलग थे, ठीक है, तब उनके विचार अलग थे। They married when Doctor Hoki's father approved of Hannah. शादी कब करी? जब पापा जी ने हाँ भरी। बोलते ना कि मेरे वाली तो मेरी माई लाएगी, तो यहाँ पर सदाओ का यही था कि मेरे वाली तो मेरे पापा जी लाएंगे, मतलब पापा ने अप्रूव कर दी तो ही शादी करूंगा वरना नहीं करूंगा। सोच रहे हो, क्योंकि पापा सच्चे देशभक्त थे और इसको कंफर्म करना था कि ये जापानीज है या नहीं है, जापानीज होगी तो ही शादी करूंगा। One day while they were at the beach, they found a wounded American soldier named Tom in the water. एक दिन बीच पे थे दोनों, बढ़िया अच्छा रोमांस चल रहा है, दोनों एक दूसरे के यहाँ पे हाथ में हाथ डाल के बढ़िया एकदम नजारा ले रहे हैं, अंधेरा हो रखा है। इतने में उन्हें कुछ दिखाई देता है, वो पास जाके देखते हैं, पास जाके देखते हैं तो बिल्कुल इंजर्ड आदमी पड़ा है, एक बहुत घायल, बुरा वाला घायल की गोली लगी हो उसको, ठीक है, पूरा मिट्टी में लथपथ और बुरी हालत है उसकी। वो लहरों में बहकर इधर आ गया है और चट्टानों से टकरा टकरा कर वो और भी ज्यादा घायल हो चुका है। अब जैसे उन्होंने उसको देखा तो वो गोरा चिट्टा बढ़िया एकदम ब्लॉन्ड, तो उन्हें लगा ये तो, अ, जापानीज नहीं है, ये तो अमेरिकन है। अब वो एकदम से देख के ऐसे हो गए कि अब हम क्या करें, अब हम इसकी मदद करें या इसको ऐसे ही छोड़ दें, सोचने लगे। ठीक है, अब एज अ डॉक्टर तो मन कर रहा था कि भाई जल्दी से ऑपरेट कर दूं इसको, पर एज अ जापानीज ऐसे सोच रहे थे अरे भाई ये तो वापस से फेंको इसको, तो इसको तो वापस से फेंको समुद्र के अंदर, ऐसी हालत हो गई थी। टॉम था उस बंदे का नाम। सबसे पहले तो हॉकी और हैना ने सोचा कि इसको वापस से पानी में फेंक देते हैं या अथॉरिटीज जो भी हमारे यहाँ के आर्मी वाले हैं, जनरल वगैरह, उनके हाथ कर देते हैं, क्योंकि वो हमारा दुश्मन था, एनिमी सोल्जर था। They were concerned about the consequences of treating him. अब उन्हें पता है क्या डर लग रहा था, उन्हें लग रहा था अगर हमने इसका ट्रीटमेंट किया, हाय तौबा, तो क्या होगा, अगर आर्मी वालों को पता चल गया तो हमें तो देशद्रोही साबित कर देंगे, हमें तो उठा के ले जाएंगे, हमारा तो लाइसेंस वगैरह कैंसिल हो जाएगा, हमें तो सजा दी जाएगी, टॉर्चर किया जाएगा। सारी बातें उनके दिमाग में चल रही थी कि अगर हमने इसकी मदद की तो हमारे साथ तो बहुत कुछ बुरा हो सकता है bro. And their racist belief beliefs made them think this was the right thing to do. अब क्योंकि वो, अ, एक तरीके से जातिवादी थे, ठीक है, रेसिस्ट थे कि इस जाति का उस जाति का, इस देश का उस देश का, तो ये मान्यताएं थी उनके दिमाग में। तो उन्हें कहीं ना कहीं इन चीजों ने सोचने पर मजबूर कर दिया कि यार यही सही चीज है, this is the right thing, हमें यही करना चाहिए, हमें इसे अथॉरिटीज के हवाले कर देना चाहिए या हमें इसे पानी में वापस फेंक देना चाहिए, इसकी किस्मत, right. However, after seeing how badly Tom was hurt, पर यार दिल तो दिल होता है ना, इंसानियत बहुत थी उनके अंदर। अब जब उन्होंने टॉम को देखा ना तो वो बहुत ज्यादा बुरे तरीके से घायल था, बहुत ज्यादा इंजर्ड था। They decided to help him out of compassion. तो कहीं ना कहीं दया एक उमड़ आई उनके अंदर, ठीक है, और उस सहानुभूति के अंदर ही उन्होंने उसकी मदद की। उन्होंने सोचा चल ऐसा कर लेते हैं कि ना इसको ट्रीट कर देते हैं, फिर अथॉरिटीज को दे देंगे, फिर उन्होंने इसके साथ जो करना हो कर लेना। तो मैंने अपना फर्ज भी निभाया डॉक्टर होने का, मैंने एक देशभक्त का फर्ज भी निभा दिया कि मैंने उसे दे दिया। Even though it was against their initial beliefs. अब हालांकि ये बात ऑब्वियसली उनकी स्टार्टिंग में जो मान्यताएं थी, रेसिस्ट बिलीफ्स जो थे उनके, जो जातिवादी उनके अंदर भरा हुआ था, उसके खिलाफ थी, पर एक बार के लिए उन्होंने देखा कि यार इस टाइम पे हमें कोई ना कोई डिसीजन तो लेना ही होगा और अब देर हो रही है क्योंकि वो बहुत बुरे तरीके से घायल है, right. They took Tom to their home and began treating his injuries. तो भाई वहां पर जो वो थे सदाओ थे, उन्होंने बोला अपन लेके चलते हैं इसको अंदर, ठीक है। तो ठीक है, हैना लेके गई उसको अंदर, दोनों ने उसको उठाया अपने अपने उसमें हाथ से और उसको घिसटा के अपने घर के अंदर लाने लगे। अब हैना ने उसको डॉक्टर सदाओ के पापा के कमरे में ले गए उसको, ठीक है। और उसके पापा का कमरा तो बिल्कुल हर एक चीज वहां पे तो जापानीज थी और कारपेट वारपेट बिल्कुल एकदम बढ़िया आलिशान बिछे हुए थे। तो हैना जाके पहले तो वो कारपेट वगैरह थोड़ा सा देखती है, उसको बहुत दुख होता है कि अरे अरे ये तो सारे गंदे हो जाएंगे, टिपिकल लेडी वाली चीज़ नहीं होती कि अरे ये नहीं ये नहीं बिल्कुल ये खराब हो जाएगा, क्योंकि घर मेंटेन करती है ना भाई, उन्हें प्यार होता है अपने घर से। The servants who shared the same racist belief. अब उनके जो साथ में घर में काम करते थे, जो गार्डनर हुआ, यूमी हुई, बाकी के सर्वेंट्स हुए, वो भी ऐसे ही थे जैसे इनके मानना था, वो भी रेसिस्ट थे। तो उन्हें जब ये बात पता चली तो वो तो बहुत गुस्सा हो गए, वो तो सारे इकट्ठा होके आ गए, बोले अरे सर जी आप ये क्या कर रहे हो? बोले हम इसके खिलाफ हैं बिल्कुल, हमें नहीं पसंद ये सब चीजें, आप ये नहीं करोगे बिल्कुल भी, क्योंकि आप पता है कल को किसी को पता चला तो क्या हो जाएगा। और वो तो ये बोले कि जब गोली ने इसको नहीं बख्शा, जब लहरों ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया, समुद्र ने इसे अपने पास से बाहर फेंक दिया, आप कौन होते हैं इसको सहारा देने वाले, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। और वो जो गार्डनर था वो वहां पे काफी सालों से, मतलब उसके जो पापा थे ना, तब से वहां पे काम कर रहा था, तो वो तो मतलब बहुत क्लोज थे डॉक्टर सदाओ के, समझे आप। तो यहाँ पे तो बिल्कुल बुरा हाल हो गया सारे सर्वेंट्स के बीच में कि भाई नहीं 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 नहीं, ये तो बहुत बुरा हो रहा है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। Were unhappy about this decision, वो बिल्कुल खुश नहीं थे। And even threatened to quit if Tom wasn't handed over to the authorities. सीधा बोले हम तो नौकरी छोड़ के चले जाएंगे सर जी, अगर आपने इनको अथॉरिटीज के हवाले नहीं किया तो, अगर आपने इनको अधिकारियों के हवाले नहीं किया तो हम आपकी नौकरी अभी की अभी छोड़ के चले जाएंगे। अब वो लोग यार बहुत करीब थे डॉक्टर सदाओ के, ठीक है, ऐसी धमकी देना डॉक्टर सदाओ के लिए बहुत मतलब ऐसे था एकदम दिल पे पत्थर सा रख दिया हो किसी ने। बट उस समय डॉक्टर सदाओ को ना कुछ और दिख नहीं रहा था, उन्हें केवल अपना पेशेंट दिख रहा था जिसे उन्हें ट्रीट करना था। ना वो उनके लिए कोई अमेरिकन सोल्जर था, ना वो उनके लिए कोई अमेरिकन था, ना वो उनके लिए कोई एनिमी था, वो उनके लिए एक पेशेंट था जो जिसे वो ट्रीट करना चाहते थे, जो उनकी एक ड्यूटी थी। The servants left after a week when their demands were ignored. अब उन्होंने बोल दिया, एक हफ्ते तक उन्होंने देखा कि ये तो इसको इलाज करके घर में रखे हुए हैं, ये तो इसको भेज ही नहीं रहे हैं, तो उन्होंने नौकरी छोड़ दी कि भाई नहीं, आप लोग मान ही नहीं रहे हो, आप लोगों को इसे फेंक देना चाहिए तभी की तभी, आप लोग इसे कैसे रखे हुए हो। चले गए सब लोग छोड़ के।
While Tom was recovering, Dr. Hockey received a message from General Takima, a powerful military leader who was very ill. अब देखो, पहले तो क्या किया, अब मैं जब ये ट्रीटमेंट वाला टाइम था ना वो बताती हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर सदाओ जब क्या कर रहे थे, सदाओ हॉकी पूरा नाम है उनका, तो डॉक्टर सदाओ जब क्या कर रहे थे, जब उसको ट्रीट कर रहे थे तो उन्होंने हैना की मदद मांगी कि हैना तुम मेरी हेल्प करो, उसको थोड़ा सा क्लीन वगैरह कर दो क्योंकि पूरे पे मिट्टी मिट्टी और खून खून ही हो रहा था। साथ ही साथ हैना ने कभी भी पहले क्या नहीं देखी थी, सर्जरी नहीं देखी थी। तो डॉक्टर सदाओ जब अपना पूरा सर्जरी वाला किट लेकर आते हैं और वहां पर सर्जरी कर रहे होते हैं, उसकी गोली वोली निकाल रहे होते हैं, तो हैना जब देख रही होती है तो हैना को एकदम से उल्टी आ जाती है क्योंकि उसने कभी भी पहले सर्जरी देखी नहीं थी। तो उसको उल्टी करता देख सदाओ को बहुत बुरा लगता है। सदाओ भी लाइक यार मैं उसके पास जा नहीं सकता, वो अभी दर्द में है, सिर्फ इस पेशेंट की वजह से। वो उससे बहुत प्यार करते थे, ठीक है, बट वो इस चीज को अभी ध्यान नहीं देते, उन्हें थोड़ा सा गुस्सा आ जाता है, बट वो अभी सिर्फ अपने काम पे फोकस कर रहे होते हैं। और हैना देखती है कि किस तरीके से ये इंसान डेडिकेशन के साथ इसकी मदद कर रहा है। ऑपरेशन कर देते हैं, बुलेट वगैरह निकाल देते हैं, बढ़िया उसको सब कुछ हो जाता है। एंड then अगले दिन आगे क्या होता है, अब एकदम से हमारे जो जनरल है ना वो बीमार हो जाते हैं। तो डॉक्टर हॉकी को एक संदेश आता है कि जनरल ताकिमा जो है, एक बहुत ही शक्तिशाली मिलिट्री लीडर, बहुत बीमार है और सदाओ ही उनका ट्रीटमेंट करते थे। सदाओ इस तरीके की एक दवाई बना रहे थे जो हर किस्म के घाव को भर दे। समझ रहे हो आप कि आपको नामो निशान नहीं मिलेगा उस घाव का, इतने बड़े लेवल के डॉक्टर थे वो। The general needed Doctor Hockey's help to survive. अब जनरल को मदद चाहिए थी, घर पे मिलिट्री वाला बंदा आया तो हमारी हैना डर गई। हैना को लगा इन लोगों को पता चल गया क्योंकि सर्वेंट्स छोड़ के चले गए, तो उन्हें लगा सर्वेंट्स में से किसी ने बता दिया होगा इसलिए अब ये यहां पर आया है, और अब वो बहुत ज्यादा डर गई। बट जब वो वहां पर आया तो उसे पता चला कि भाई जनरल की तबीयत तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, इसलिए वो यहां पर इन्हें बुलाने आया है। अब जब वो वापस आता है तब हैना उसे बोलती है कि देख यार ये बहुत ज्यादा हो गया and I am really very scared, please please इस चीज को खत्म कर, कुछ ना कुछ तो तुझे करना पड़ेगा, देख ब्रो ऐसे नहीं चलेगा, ठीक है। तो जब डॉक्टर हॉकी जो थे वो बहुत चिंता में थे कि सर्वेंट्स में से किसी ने जरूर जाके अधिकारियों को बता दी है ये बात। To protect himself and his wife, Doctor Hockey told the general about Tom. अब उसे लगा कि यार ये तो गड़बड़ हो जाएगी, मुझे ऐसा करना चाहिए कि पहले ही जाके मुझे जनरल को सारी बातें बता देनी चाहिए, ठीक है। उनके दिमाग में आती है ये चीज कि मैं ऐसा करता हूँ, सारी बातें जाके जनरल को बता देता हूँ, खत वगैरह लिखने लग जाते हैं वो। The general who wanted to stay alive agreed to keep the secret and promised to have Tom killed instead. अब पता है जनरल को जब ये बात पता चली, डॉक्टर सदाव ने जाके जब ये सारी बातें जनरल को बताई तो जनरल को लगा कि अच्छा ठीक है। तो जनरल ने बोला देख ऐसा कर, कोई बात नहीं, तूने ये सब करा, ठीक है ठीक है, अब मेरे पास ना कुछ हत्यारे हैं, मैं क्या करता हूँ उन्हें तेरे घर भेजता हूँ, वो वहाँ पे उसको मारेंगे और बॉडी वॉडी भी उसकी ले जाएंगे, तू टेंशन मत ले, तेरे पे कोई नाम नहीं आएगा। जनरल ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि जनरल बहुत ज्यादा सेल्फिश था, बहुत ज्यादा सेल्फिश था। उसे पता था कि अगर इसे कुछ हुआ, ये देशद्रोही साबित हुआ, ये जेल जाएगा, मेरा इलाज कौन करेगा। वो उसको बॉर्डर्स पे भी नहीं भेजता था, कैंप्स पे भी नहीं भेजता था, अपने लिए संभाल के रखे हुए थे डॉक्टर सदाओ को उसने। तो इस चीज का कहीं ना कहीं डॉक्टर सदाओ ने फायदा उठाया। डॉक्टर सदाओ को पता था ये मेरे को तो हाथ नहीं लगाने वाला भाई। और जैसे ही डॉक्टर सदाओ ने जब ये बात बताई और उसने बोला कि वो हत्यारे भिजवा देगा, तब तब सदाओ को समझ में आ गया कि ये मुझे कुछ नहीं होने देगा। समझ गया हूं मैं इस बात को। अब ठीक है, ये सब बात करके आए, कुछ दिन बीत गए पर कोई भी नहीं आया। रोज रात को डॉक्टर सदाओ को ऐसा लगता कि आज कोई आएगा, आज कोई आएगा, आज कोई आएगा, पर कोई भी नहीं आया। तो डॉक्टर सदाओ के दिमाग में घंटी बजी। डॉक्टर सदाओ ने सोचा कि भाई अब ठीक है, मैंने अपना फर्ज निभाया, मैंने उसे बताया, वो बहुत ज्यादा सेल्फिश है, वो अपने अलावा किसी चीज के बारे में सोचता ही नहीं है। ठीक है, दिन बीतते गए बीतते गए, टॉम अच्छे से रिकवर हो गया। टॉम क्या हो गया? टॉम बढ़िया रिकवर हो गया, सही हो गया एकदम। तो डॉक्टर हॉकी जो है उनको थोड़ी सी टेंशन होने लगी, क्योंकि है तो दुश्मन ही ना। पर टॉम जब रिकवर हुआ तो टॉम ने डॉक्टर सदाओ को thank you किया। ठीक है, अब fearing that the general might have changed his mind, Doctor Hockey decided to help Tom escape on a fishing boat without telling Hannah. अब यहां पर पता है क्या हुआ, यहां पर डॉक्टर सदाओ ने अब अपना मन बदल लिया। ठीक है, डॉक्टर सदाओ को लगा कि शायद डर गए जनरल कि भाई अगर कुछ भी बाद में पता चला तो उनके ऊपर भी बात आ सकती है या जो भी चीजें थी, तो उन्हें लगा कि अब मुझे ना इसकी मदद करनी चाहिए, मुझे इसकी हर कीमत पर हेल्प करनी चाहिए। ठीक है, और उन्होंने सोचा कि मैं इसको यहां से भगा दूंगा चुपचाप, हैना को पता चले बिना। तो डॉक्टर सदाओ ने वहां पर टॉम की भागने में मदद करी। While Dr. Hockey was performing emergency surgery on the general, the general learned that Tom had escaped. और जब डॉक्टर हॉकी क्या कर रहे थे, जब जनरल की तबीयत बहुत खराब थी और सर्जरी कर रहे थे जनरल के ऊपर, तो जनरल को पता चल गया कि टॉम जो है वो भाग गया। पता है क्या किया, डॉक्टर सदाओ जो थे उन्होंने एक फिशिंग बोट लिया, ठीक है, उसमें बहुत सारा खाना वाना डाला, टॉर्च वगैरह डाली और टॉम को रातों रात भगा दिया। बोले यहाँ से ना कुछ दूरी पर एक आइलैंड है, तू वहां पे जा, वहां पे रह कुछ दिन, तेरे पास खाना वगैरह है, पानी वगैरह है, तेरे को किसी चीज की कमी महसूस हो तो मुझे टॉर्च वगैरह से बता देना, तो मैं समझ जाऊंगा, मैं तेरे को और सारी चीजें भिजवा दूंगा, ठीक है। और अगर आग वगैरह तू जलाएगा तो तू फंस जाएगा, तो आग वगैरह भी मत जलाना। वहां पर अक्सर जो है बोट्स वगैरह शिप्स वगैरह गुजरते रहते हैं, तो तुझे इजीली कुछ मिल जाएगा और तू वहीं की वहीं से चला जाना, ठीक है। तो उन्होंने उसको सारा गाइड कर दिया। दिन बीतते गए बीतते गए बीतते गए, वहां से कोई भी टॉर्च की रोशनी उन्हें दिखाई नहीं दी, वो रोज देखा करते थे और इसी से उन्हें समझ में आ गया कि वो शायद अच्छे से एस्केप कर गया है, वो वहां से भाग गया है, ठीक है। इस बात का पता किसी को भी नहीं लगा। बाद में जनरल को जब पता चला कि भाई वो वहां से भाग गया है, तो जनरल ने भी कुछ नहीं किया। General admitted that he had forgotten about the plan to kill. General वहां पे हाँ भर देता, बोला अरे यार अच्छा मैं तो भूल ही गया था उस प्लान के बारे में, राइट right? क्योंकि यहाँ पर सदाओ को पता था कि ये कुछ नहीं करेगा, ये मेरे को तो कुछ नहीं कर सकता, because he was so focused on his own survival, क्योंकि उसको सिर्फ और सिर्फ अपने सर्वाइवल की पड़ी थी, उनको ना देश की पड़ी है, जनरल जो है यहाँ दिखाया जा रहा है ना उसको देश की पड़ी है, ठीक है, ना उसको सोल्जर्स की पड़ी है, ना उसको अपने डॉक्टर की, उसको सिर्फ अपनी पड़ी है कि भाई मेरा इलाज होना चाहिए, टाइम से होना चाहिए, तेरे को कुछ नहीं होना चाहिए। अपनी जिम्मेदारियां वो बिल्कुल भी नहीं निभा रहे हैं, right. He insisted it was a mistake, not a lack of loyalty. और वो इस बात पर बार बार जोर डालते हैं कि देख भाई ये ना सिर्फ एक गलती हो गई, मेरे दिमाग से स्किप हो गया यार, ऐसा नहीं है कि मैं अपने देश के लिए लॉयल नहीं हूं, ठीक है ना, ये मत समझना, समझ रहे हो आप। वो यहाँ पर ये नहीं दिखाना चाहता था कि कहीं तुम मुझे लॉयल नहीं समझ रहे हो, ठीक है, कहीं तुम्हें ऐसा तो नहीं लग रहा है कि मैं लॉयल ही नहीं हूं, ये गलतफहमी मत पालना दिमाग में। Doctor Hockey and the general made a deal to keep their secrets safe. तो डॉक्टर हॉकी और जनरल ने एक डील करी कि ठीक है, हम इस बात को किसी दूसरे इंसान तक नहीं जाने देंगे, नहीं पहुंचाएंगे। ये जो किस्सा हुआ वो चुपचाप वहां से जा चुका है, ना मैं किसी को बताऊंगा ना तू किसी को बताना, और इस तरीके से हम सेफ रहेंगे। The general promised to reward doctor Hockey, और उन्होंने बोला तू टेंशन मत ले, मैं तेरे को रिवॉर्ड भी दूंगा, ठीक है। As Doctor Hockey looked out at the sea, he hoped Tom was still hidden and safe. तो डॉक्टर हॉकी जब सामने उस पे देखते थे ना समुद्र की ओर, तो उन्हें लगा कि काश वो अभी भी सुरक्षित हो, सेफ हो, आशा कर रहे थे। When the sun set without a signal from Tom, जब सूरज ढल गया और टॉम की तरफ से कोई सिग्नल नहीं आया, डॉक्टर हॉकी को एकदम ऐसे फील हुआ कि ठीक है, thank God, चला गया वो। Thinking that Tom had successfully escaped, ये सोचकर उन्हें बहुत राहत मिली कि अच्छी बात है, टॉम जो है वो सफलतापूर्वक भाग गया है, right. Despite his deep seated hatred for white people, अब देखो किस चीज के बावजूद वो उस इनसे वो इनसे बहुत नफरत करता था, व्हाइट लोगों से बहुत नफरत करता था। पर मुझे ये दोगलापन समझ में नहीं आता, जब तुम्हें व्हाइट लोगों से इतनी ज्यादा नफरत है, जब तुम्हें बिल्कुल नहीं पसंद, तो तुम पढ़ने क्यों गए भाई? तुम अपने जापान में पढ़ते ना, काहे गए पढ़ने के लिए? तुम्हें तो नफरत है, पर तुम्हें जाना भी है फिर वहां पे, ये तो दोगलापन हो गया ना।
हुआ या नहीं हुआ? अगर आप इतने ही कट्टर हो बिल्कुल ही कि भाई आप दूसरा कोई आर्टिकल ही अपने घर में नहीं आने देते हो, ठीक है, तो, तो फिर आपको वहां जाना भी नहीं चाहिए पढ़ने के लिए, फिर आप जा क्यों रहे हो? Doctor Hockey was puzzled why he could not bring himself to kill Tom. तो डॉक्टर हॉकी कहीं ना कहीं यहां पर ना कंफ्यूजन में थे कि मैं टॉम को क्यों नहीं मार सका, मैं तो इतनी नफरत करता हूं व्हाइट पीपल से, व्हाट इज द रीजन मैं क्यों नहीं मार सका। He was glad the war was ongoing but was conflicted about his own actions. उसे लग रहा था कि सही है यार, ठीक है वॉर चल रहा है, ठीक है आपस में हम उन्हें मार रहे हैं, कर रहे हैं, बट कहीं ना कहीं conflicted about his own actions कि खुद जो उनके एक्शंस थे वो कैसे थे, मतलब वो एक असमंजस में यहां पर फंसे हुए हमें दिखाई देते हैं। एक तरफ नफरत भी करते हैं, एक तरफ लगता है ठीक है वॉर भी चल रहा है, पर दूसरी तरफ टॉम को बचाते भी हैं, है ना। तो वो खुश थे कि युद्ध जारी था, लेकिन अपनी खुद की क्रियाओं को लेकर वो असमंजस में थे कि यार मैं क्यों नहीं मार सका, मैं अगर एक कट्टर जापानीज हूं तो मैं भी, मैं भी तो ऐसा होना चाहिए था ना कि मैं उसे मार देता, क्यों बचाया आखिरकार मैंने उसको। अब मुझे भी आप लोग एक चीज बताना, सॉरी, मुझे भी आप लोग एक चीज बताना कि अगर आप डॉक्टर सदाओ की जगह होते तो आप क्या करते, और साथ ही साथ मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताना कि अगर आप डॉक्टर जनरल, अ, डॉक्टर जनरल बोल रही हूँ कि आप ये हमारे जनरल ताकिमा की जगह होते तो आप क्या करते। ठीक है, सोचने वाली बात है कि आप एक डॉक्टर हो या आप एक सोल्जर हो, आपके सामने आपका दुश्मन है, बहुत वल्नरेबल स्टेट में है वो, ठीक है, एट that time आप क्या करोगे, आप उसकी हेल्प करोगे, ठीक है, या आप एज अ मतलब सिटीजन आपका क्या फर्ज बनता है आप उसको निभाओगे, ठीक है। इंसानियत नाम की भी तो कोई चीज होती है ना, होती है या नहीं होती है। तो ये था हमारा चैप्टर the enemy. आपको मैंने एक पूरा अच्छे से जस्ट दे दिया है स्टोरी का, स्टोरी के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं, क्या-क्या चीजें नहीं होती हैं। तो हमें बहुत सारी चीजें देखने को मिली। फर्स्ट हमें देखने के लिए मिला रेसिज्म, रेसिस्ट थे सारे के सारे, ठीक है। ये एक बहुत ही मतलब हम कह सकते हैं एक इंपॉर्टेंट थीम है इस पूरे चैप्टर के अंदर जो ओवर पावर कर रही है कहीं ना कहीं। तो रेसिस्ट हमें देखने के लिए मिलते हैं, साथ ही साथ हमें ह्यूमैनिटेरियन, मतलब कहीं ना कहीं इंसानियत भी हमें देखने के लिए मिल रहा है, पर रेसिज्म भी हमें देखने के लिए मिल रहा है। तीसरा वॉर, वर्ल्ड कैसा होता है कि अगर देश दुनिया में वॉर चल रहा है, था तो टॉम भी इंसान ही, किसी दूसरे देश का था तो क्या हो गया, था तो इंसान ही। तो जो वॉर होता है उसके दौरान चीजें कैसी होती है और उनका लोगों के ऊपर कैसा असर पड़ता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो ये थी हमारी आज की क्लास the enemy chapter के ऊपर, जो लिखा है पर्ल एस बक ने। मैं आशा करती हूँ चैप्टर आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। And, uh, all the very best, bye bye, take care.